इस वक्त की सब्से बड़ी ख़बर दर्शने के सामें शिमला के खलीने अलाके में कई पेड जड़ से उखड़ चुके हैं तो आपको बड़ी ख़बर हम बता रहे हैं कई गाडियां भी दभी हुई हैं जिससे भारी नुकसान भी हुआ है और कुछ गरों को भी नुकसान पहुँचने की आश्रंका यहां पर जताई गई है भारी बारश की वज़े से बिजली ववस्ता पूरी तरह से ठप है शिमला के कई लाक के अंधेरे में डूप चुके हैं हिमाचर प्रदेश के शिमला से यह तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं देखिए हर जगे अंधेरा पसरा हुआ है क्यूंकि बिजली सप्लाई यहां ठप हो चुकी है भारी बारश की वज़े से पेड उखड कर गिरे हैं और इसे गाडियों को भी नुकसान पहुंचा है कई घरों पर भी यहां पर पेड गिरे हैं कई गाडियां पेडों के नीचे दब गई हैं यह तस्वीर आप देखिए जहां पर अचानक से गाडियों के उपर यह पेड गिरता हुआ नजर आ रहा है और यहां पर पूरा इलाका इस वक्त अंधेरे में धुप नजर आ रहा है और इमाचल प्रदेश में जारी भारी बारिश को देखते हुए राज्य के सभी सरकारी और निजी स्कूल कॉलेज आज बंद रहेंगे और इसके साथ ही राजिस सरकार ने सभी आंगन बारी केंद्रों को बंद करने का भी फैसला लिया है और इमाचल प्रदेश युनिवर्सिटी ने आज प्रस्तावित सभी पर इक्षाओं को रद कर दिया है इसे बीच हिमाचल के मंडी से दिल दहला दने वाली तस्विर सामने आई और एक वीडियो सामने आया जिसमें एक पहाड दरखता हुआ दिखाई दिया ये जमीन खिसकने की घटना मंडी शेर के विश्व कर्मा मंदर के पास हुए जहाँ पहाडी से पहले छोटे छोटे पत्थर गिरते वे नसर आये उसके थोड़ी ही दिर बाद पहाडी का एक बड़ा सा हिस्सा गिर कर सीधा सड़क पर आगेरा यानि पूरी तरीकिसी अमाल बाद लिए और इस दोरान बड़े बड़े पत्थरों की चपेट में जो भी आया वो उससे तबाह करते गए मलबे के साथ पेड़ भी उखड़कर मंदर के पास गिर का है तुशासने खत्रे को देखती वे एहतियातन आसपास के अलाकों को खाली करा लिया है यानि इन अलाकों में आप कोई रह नहीं सकता है यह जो पर्टिकुलर हम हिमाचर प्रदेश के मंडी का वो एरिया दिखा यहां पेग पाहड दड़कने की तस्वीराँ के साथ हमाचर प्रदेश के मंडी से तस्वीर सामने आई है जहां पर अचानक पाहड दड़कने की घटना देखी गए और ऐसे में पहली प्रात मिक्ता यही रही कि आसपास के इलाके में जोगी लोग हो उन्हे पास से शड़ करतवाही मची है सड़क पर सलाग के साथ मलबा आ जाने से कई गाडिया उसमें दब गई बातल फटने से इतना पानी गाउं में बरसा कि चमोली में तीन फोल बाच चुका है और इसकी वज़े से कई गाउं का संपर्क जेले के दूसरे हिस्सों से तूट गया है चमोली में ब हिमाचल प्रदेश हो या उतराखंड हो हर जगे इस वक्त मौसम का प्रहार देखने को मिल रहा है बादल का प्रचंड प्रहार इन इलाकों में पढ़ रहा है लगातार भारी बारिश की वज़े से आपको बता दे कि तीन पूल भी ध्वस्त हो गए हैं जिसकी वज़े से अ पूरी की पूरी सडक बहने से लोगों की मुश्किले बढ़ चुके है क्योंकि गार्यों के आने जाने पर ब्रेक लग चुपा हैं सेलाब कितनी तेजी से आया होगा इस बात का अंदाजा आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं कि सडक पर लगे रेलिंग भी आपर तूटे हुए दिखाई दे रहे हैं ये अलग-अलग एंगल से मापको तस्वीरे दिखा रही हैं और सभी से ही गोजारिश है जो भी पहाड़ी लाखों के लोग हैं खासकर हिमाचर प्रदेश और रुत्राखन के इन इलाखों से दूरी बना ले तो तस्वीरे आपको दिखा रहे ह सभी लोग अपने घरों में कैद हैं और जो भी यात्री है उनसे गुजारिश वेई की जा रही है कि वो अभी पहाडी रास्तों पर ना जाए और वहीं उतराखंड के देरादून में लगातार हो रही बारिश की वज़े से रास्ते बंद हो गए है मौसम वभाग ने देरादून में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है उतराखड में नदियों में उफान है और इस भी जगे जगे बादल फटने और जमीन खिसकने की घटनाओं के बाद से ही प्रशासन ने लोगों को पहाड़ों और नदी की नारों से दूर रहने की हिदायत भी दिये है पुशकर सिंग धामी बाद और बारिश की आहलात को लेकर अधिकारियों के साथ ये कुछ सतरी है बैठक भी कर रही है और उन्होंने जल्द से जल्द मदद पहुचाने की निर्देश भी जाली किये हैं बादल फटने की वज़े से तबाही हुई है भारी बारिश की वज़े से लोगों पर जो मुसीबत बरसी है उस पर मुख्यमंतुरी की नजर है मुसम में भाग का रेड अलर्ट चल रहा था और बारा तारीक के से ही भारी बारीश चल रही है विशेशकर गढ़वाल चेतर में कुमाओं में भी है पर गढ़वाल में ज्यादा हुई है कल तो तेरा चोबिस घंटे रुका ही नहीं है नॉन स्टोप आज रात भी पूरा ऐसा ही रहा है तो सभी चगह रास्ते बंद हैं सभी जगह प्लिस अलर्ट है और हमारी अश्ट्यरफ की टीमें लगी हुई है चाम झाल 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 झाल